हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आप अपने YouTube channel पे हमेशा एक्टिव रहते हो, हमेशा वीडियोस बनाते हो, प्रोफेशनल तरीके से आप अपने वीडियोस को एडिटिंग भी करते हो, एडिटिंग करने के बाद एक सही वक्त देख करके आप अपने YouTube channel पे वीडियोस को अपलोड कर देते हो। अपलोड करने के बाद क्या करते हो, वीडियोस को शेड्यूल देते हो, उसके बाद ही वीडियोस को पब्लिक करते हो। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि आपकी जो जब शेड्यूल देते हो वीडियोस को पब्लिक हो जाता है तो देखते हो कि एक घंटे दो घंटे के बाद जब देखते हो कि आप आपने जो भी वीडियोस को अपलोड किया है उस वीडियोस पर व्यूज़ क्या है, तो देखते हो कि दस बीस व्यूज़ मिलता है, बाद में वो भी व्यूज़ आना आपके वीडियोस पे बंद हो जाता है। लेकिन आज की जो इस वीडियोस में बताऊंगा दोस्तों, अगर अभी तक आपने जो भी यूट्यूब चैनल पर वीडियोस को अपलोड कर दिया है और वीडियोस पर जो व्यू जो है दोस्तों डाउन हो गया है, रुक गया है, उस वीडियोस को व्यूज आप कैसे ला सकते हो, आज की इस वीडियो में फुल प्रोसेस के साथ मैं बताने वाला हूं। तो वीडियोस को शुरू से एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियोस को अपनी दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि कोई भी नहीं बताएगा दोस्तों, बड़े क्रिएटर लोग भी आपको नहीं बताएगा कि कैसे आपको वीडियोस को सही तरीके से वायरल करना है। तो चलिए दोस्त ले चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे Y T Studio को ओपन कर लेते हैं। Y T Studio को ओपन करने के बाद सबसे पहले आप देख सकते हो मेरे YouTube channel की जो सब्सक्राइबर है वो तेरह सौ तेईस है और आप देख सकते हो अट्ठाईस दिन के अंदर जो है दोस्तों मेरे YouTube channel पे जो व्यूज मिला है तेरह हज़ार दो सौ जो जो है दोस्तों मिला है। और यहाँ पे आप वॉच टाइम भी देख सकते हो ग्यारह सौ के तकरीबन दोस्तों मेरे YouTube channel पे जो है दोस्तों यहाँ पे वॉच टाइम भी कंप्लीट हुआ है। टोटली जो अट्ठाईस दिन के अंदर जो दोस्तों सब्सक्राइबर्स मिला है वो इकतालीस मिला है। सबसे पहले तो बताना चाहता हूं दोस्तों, सबसे पहले ये आपको जानना है कि जो भी आप अपने वीडियोस को YouTube पे अपलोड किया है उस वीडियोस पर जो व्यूज है वो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, वो सबसे पहले जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले व्यूज वाली जो सेक्शन है उस पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए उस पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको रियल टाइम देखने को मिल जाएगा। जो अट्ठाईस घंटे के अंदर जो भी आपके YouTube channel पे जो व्यूज आ रहा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हो अड़तालीस घंटे, सॉरी दोस्त अड़तालीस घंटे के अंदर जो है दोस्तों यहाँ पे आप व्यूज़ को देख सकते हो। अड़तालीस घंटे के अंदर जो मेरे YouTube channel पर जो व्यूज़ मिल रहा है वो एक हज़ार पैंतीस जो है दोस्तों फिर भी यहाँ पे आ रहा है। जब हम यहाँ पे साठ मिनट का देखते हैं तो आप देख सकते हो अभी साठ मिनट के अंदर मेरे YouTube channel पर जो व्यूज मिल रहा है वो दस व्यूज मिल रहा है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको कंटेंट पे आपको क्लिक कर देना है। कंटेंट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले जो भी जो फिलहाल में आपने YouTube channel पे जो भी वीडियोस को अपलोड किया था उस वीडियोस को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर आपको एक पेंसिल का आइकन आपको देखने को मिल जाएगा, उस पेंसिल वाले आइकन पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जो वीडियोस का जो टाइटल है वो टाइटल आपको पहले चेंज करना होगा। भैया चेंज करने के बाद ही जो है दोस्तों आपकी जो वीडियो है वो बूस्ट हो सकता है। ये सबसे पहले आपको टाइटल चेंज करना है। तो टाइटल चेंज करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, इसको हम कट कर देते हैं और सबसे पहले आपको नोटपैड को ओपन करना है। और नोटपैड को ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले नोटपैड में आपको अपने वीडियोस का जो टाइटल है वो टाइटल को आपको लिखने होंगे। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे पहले से ही अपने यहाँ पे नोटपैड में अपने वीडियोस का जो टाइटल है वो टाइटल मैंने लिख लिए थे। इसको क्या करते हैं, इसको हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी करने के बाद दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले तो यहाँ पे पुनः बैक चले आते हैं और यहाँ पे जो वीडियोस का जो टाइटल है उस टाइटल को, पहले वाले टाइटल को क्या करते हैं हम रिमूव कर देते हैं। रिमूव करके यहाँ पे जो है वीडियोस का जो न्यू टाइटल है वो टाइटल यहाँ पे हम क्या करते हैं डाल देते हैं। और ऊपर आपको एक सेव का आइकन आपको देखने को मिल जाएगा, आपको ऊपर सेव पे क्लिक कर देना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले फिर से आपको ऊपर पेंसिल का आइकन दिख जाएगा, पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद डिस्क्रिप्शन में भी आपको डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना होगा और इसको भी आपको क्या करना है, जो टाइटल आपने टाइटल जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी आपको सेम टाइटल को कॉपी करके आपको डालना होगा। तो चलिए क्या करते हैं, यहाँ पर भी डाल देते हैं। डालने के बाद यहाँ पे बैक चले आते हैं और आने के बाद ऊपर आपको सेव कर देना होगा। सेव करने के बाद सबसे पहले इसका जो सेटिंग है ये तो कंप्लीट हो चुका है। और अब क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको ऑडियंस वाले जो सेक्शन आपको देखने को मिलता है, ऑडियंस वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना होगा। ऑडियंस वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, yes it's made for kids और यहाँ पे no it's not made for kids. अगर आप आप जो अगर वीडियोस बना रहे हो बच्चों के लिए है तो यस करेंगे, अगर बच्चों के लिए नहीं है तो आप नो करेंगे। और यहाँ पे एज करके है, एज एडवांस पे आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पे सेकंड वाली जो ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। और अब आपको चले आना है बैक। बैक आने के बाद यहाँ पे मोर ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको जो भी आप अपने वीडियोस में जो टैग डाले थे वो टैग जो है दोस्तों अगर रैंक नहीं कर रहा है तो सबसे पहले उस टैग्स को क्या करना है, आपको डिलीट कर देना है। और कैसे आपको टैग्स को पता करना है कि ये जो टैग्स है वो रैंकिंग में है या नहीं है, वो भी आज जो है दोस्तों इसी वीडियो में बता दूंगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इस सारे टैग्स को क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं। और डिलीट कैसे करना वो भी आज इसी वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो है सबसे पहले आता है कैटेगरी। कैटेगरी पे आपको सबसे पहले ध्यान देना चाहिए, जो भी जिस रिलेटेड से अगर आपकी वीडियोज़ है उसी कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना चाहिए। दोस्तों लोग गलती क्या करते हैं कि यहाँ पे एजुकेशन आपकी जो है दोस्तों वीडियोज़ बनाए हैं और यहाँ पे कॉमेडीज जो है दोस्तों आप चूज कर लेते हो। और यहाँ पे अगर मान लेते हैं कि अगर आपकी वीडियो इंटरटेनमेंट से है तो आप इंटरटेनमेंट ही चूज करेंगे। अगर मेरा जो वीडियो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है तो आप देख सकते हो यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी है हमेशा चूज करके रखता हूँ, तो आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो नीचे वाली जो ऑप्शन आता है so how many viewers like this video, इसको हमेशा आपको मार्क करके ही रखना चाहिए। सबसे पहले क्या करते हैं, इस सारे टैग्स को सबसे पहले आपको रैंकिंग देखना है भाई कि ये जो टैग है बिल्कुल रैंक कर रहा है कि नहीं कर रहा, सबसे पहले इसको जानना है, तभी आपको इस सारे टैग्स को आपको डिलीट करने होंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले इसको हम कट कर देते हैं और आपको एक एप्लीकेशन की यूज करना है जो बड़े बड़े क्रिएटर लोग भी उस एप्लीकेशन को यूज करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्या करते हैं, प्ले स्टोर को हम ओपन कर लेते हैं। ऊपर आपको गूगल प्ले सर्विस का जो है दोस्तों ऊपर आपको सर्च बॉक्स पे आपको क्लिक करना और यहाँ पे आपको वीड I Q application की मदद से सबसे पहले टैग्स की जो कंपटीशन क्या है, उसकी सर्च वैल्यू क्या है, वो सबसे पहले जानना है। तो सबसे पहले वीड I Q application को क्या करना है, अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना। आप देख सकते हो मैं जो है अपने पहले से इंस्टॉल कर रखा है और इसको परमिशन भी अपने यूट्यूब चैनल से दे रखा है। तो सबसे पहले यहाँ पे ओपन पे हम क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, ओपन पे क्लिक कर लेते हैं। ओपन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप मैं बताने वाला हूँ। अगर वीडियोस को थोड़ी सी मिस करते हो तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, तो स्टेप बाय स्टेप इस वीडियोस को देखिएगा। अगर थोड़ी सी मिस करते हो तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। तो चलिए क्या करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो वीड I Q जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो रहा है। तो थोड़ा इससे घबराना नहीं है, ये जो इंटरनेट की थोड़ा सा स्पीड है स्लो है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वीड I Q जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है और यहाँ पे डेली आइडियाज़ भी आप देख सकते हो। यहाँ पे जो है दोस्तों डेली आइडियाज़ भी आपको मिल जाएगा कि किस रिलेटेड पे आपको अपनी वीडियोस को बनाना चाहिए। यहाँ पे तीन जो है दोस्तों पर डे आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे जो है दोस्तों चार ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, होम, डेली आइडियाज, रिसर्च और यहाँ पे ऑप्टिमाइज और यहाँ पे मोर। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे ऑप्टिमाइज पे हम क्लिक करते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्या करते हैं, ऑप्टिमाइज पे हम क्लिक कर लेते हैं। ऑप्टिमाइज पे क्लिक करने के बाद जो भी आप अपने अभी जो वीडियोज़ में जो टाइटल को चेंज किए थे उस उसको क्या करना, उसको उसको आपको ओपन कर लेना। तो चलिए आप देख सकते हो यहाँ पे पहली वाली जो है वीडियो ऊपर में ही शो कर रहा है, उस पर क्या करते हैं हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको ये जानना है भाई कि वीडियोज़ की जो टैग्स जो है दोस्तों रैंक कर रहा है कि नहीं कर रहा, वो सबसे पहले जानना होगा दोस्तों। चलिए यहाँ पे क्या करते हैं, इसको हम कट कर देते हैं, ऐड आ चुका है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। आने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे जो टैग्स है यहाँ पे रैंकिंग में आया हुआ है। आप देख सकते हो अड़तालीस नंबर, उनचास नंबर, सैंतालीस नंबर ऐसे लिख लिख रहा है कि आपकी जो टैग है वो रैंकिंग में आया हुआ है। सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले इसको चेकलिस्ट जो है दोस्तों यहाँ पे चेकलिस्ट पे क्लिक करते हैं कि क्या क्या गलती है, क्या सही है। तो आप यहाँ से देख सकते हो टाइटल की जो लेंथ है वो गलत है दोस्तों, आपको यहाँ पे बता रहा है कि आपका गलत है। और यहाँ पे टैग्स को जो लेंथ है वो भी सही है और यहाँ पे क्लोज कैप्शन जो है वो गलत है। यहाँ पे पब्लिक जो किया गया है यह भी सही है। ये जो वीडियो है मैंने फेसबुक पर शेयर नहीं किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कौन कौन से गलती किया मैंने, एक दो और एक तीन गलती कर दिया है दोस्तों, जिसके चलते जो ये जो वीडियो है वायरल नहीं हुआ। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे वीडियोस का एस ई ओ स्कोर भी आपको चेक करना है कि भाई वीडियोस का जो एस ई ओ स्कोर है वो परफेक्ट है या नहीं है। तो आप देख सकते हो ऊपर जो है दोस्तों हंड्रेड में फोर्टी टू जो है दोस्तों यहाँ पे वीडियोज का जो है एस ई ओ स्कोर है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान देना चाहिए दोस्तों कि आपको पचहत्तर परसेंट आपको एस ई ओ स्कोर फिट करना चाहिए दोस्तों, तभी आप अपने वीडियोज़ को वायरल कर सकते हो। तो पचहत्तर परसेंट कैसे आपको वीडियोज़ को एस ई ओ स्कोर करना है वो अगले नेक्स्ट वीडियो में आपको बना करके मैं बता दूंगा कि कैसे आपको परफेक्ट एस ई ओ स्कोर को फिट करना है।